Hello guys, welcome to Farta classes. Guys आज हम बात करने वाले हैं National teachers day के बारे में, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के बारे में हम आज बात करेंगे, क्योंकि गाइस जो गुरु का महत्व हमारे जीवन में वो बहुत महत्वपूर्ण है। एक श्लोक है कि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुदेव नमः। गाइस गुरु है जो भगवान के बराबर है। गुरु ही है जो हमें क्या सही है और क्या गलत है इसके बारे में बताता है और आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करते रहते हैं। गाइस गुरु कोई भी हो सकता है, अपने माता पिता हो सकते हैं, अपना बड़ा भाई हो सकता है, इसलिए उनका सम्मान करें। और गाइस और हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। वही गाइस तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है National teachers day, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? गाइस ये मनाया जाता है पाँच सितंबर को। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है। पाँच सितंबर को ही हम राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि गाइस शिक्षकों को विशेष सम्मान देने के लिए हम हर साल मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हर साल शिक्षक दिवस किसके जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है? यह मनाया जाता है doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Option C अपना राइट आंसर है। उनके जन्मदिवस के रूप पर ही हम हर साल शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म कब हुआ था? गाइस इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था पाँच सितंबर अठारह सौ अट्ठासी के अंदर। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर है। पाँच सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को तमिलनाडु के तिरुमनी गांव में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन देश के कौन से उपराष्ट्रपति रहे थे? ये कौन से वाइस प्रेसिडेंट रहे थे? गाइस ये रहे थे पहले। ऑप्शन डी अपना राइट आंसर है। ये हमारे देश के पहले उपराष्ट्रपति रहे थे। गाइस इनका जो कार्यकाल था वो उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक था। गाइस उस समय हमारे बाद के राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जिनका कार्यकाल 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक रहा। और हमारे जो प्रधानमंत्री थे उस समय वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जिनका कार्यकाल 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ तक था। गाइस बात करेंगे हमारे दूसरे उपराष्ट्रपति कौन थे? वो थे जाकिर हुसैन। हमारे तीसरे उपराष्ट्रपति कौन थे? वो थे वीवी गिरी। और चौथे थे गोपाल स्वरूप पाठक। ओए गाइस आप इनको भी ध्यान में रखिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है शिक्षक दिवस पहली बार कब मनाया गया था? गाइस ये मनाया गया था उन्नीस सौ बासठ में, 1962 के अंदर मनाया गया था। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है। भारत में पहली बार राष्ट्रीय शिक्षक दिवस पाँच सितंबर उन्नीस सौ बासठ को ही मनाया गया। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन कब से कब तक भारत के उपराष्ट्रपति पद पर रहे थे? गाइस ये रहे थे उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पद पर उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर है। दस साल तक रहे थे कंटिन्यू उपराष्ट्रपति के पद पर doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Next question देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के कौन से राष्ट्रपति बने थे? गाइस कौन से प्रेसिडेंट बने थे ये? ये बने थे दूसरे। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है। गाइस उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू और उपराष्ट्रपति पद पर बन रहे थे उस टाइम, उस समय जाकिर हुसैन। गाइस बात करेंगे हमारे पहले राष्ट्रपति पद के बारे में कि राष्ट्रपति के पद पर कौन थे पहले। वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, दूसरे थे हमारे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तीसरे राष्ट्रपति थे वो थे जाकिर हुसैन और चौथे राष्ट्रपति थे वो थे वेंकट गिरी। और गाइस नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन कब से कब तक भारत के राष्ट्रपति रहे थे? कब से कब तक भारत के प्रेसिडेंट रहे थे? गाइस ये रहे थे उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक। ऑप्शन डी अपना राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा सर की उपाधि किस वर्ष दी गई थी? गाइस जो सर की उपाधि दी गई थी ये दी गई थी 1931 के अंदर, 1931 के अंदर। ऑप्शन सी अपना राइट आंसर है। राधाकृष्णन को 1931 में ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा सर की उपाधि प्रदान की गई थी। क्योंकि गाइस बीसवीं सदी में भारत के सबसे प्रभावशाली विद्वानों में से एक थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, इसलिए ब्रिटिश साम्राज्य के द्वारा उनको सर की उपाधि दी गई। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न प्राप्त करने वाले भा-, पहले भारतीय कौन थे? तो पहले भारतीय थे भारत रत्न प्राप्त करने वाले वो थे doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Option A अपना राइट आंसर है, जिनको उन्नीस सौ चौवन में सबसे पहले भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। गाइस बात करेंगे जो भारत रत्न है इसकी स्थापना हुई थी 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को, जो हमारे देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और इसकी स्थापना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई थी। गाइस तो पंडित जवाहरलाल नेहरू है इनको भारत रत्न मिला था 1955 के अंदर, गोविंद वल्लभ पंत है इनको मिला था उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है इनको उन्नीस सौ बासठ के अंदर भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और गाइस और अभी जो भारत रत्न प्राप्त मिल-, जो भारत रत्न मिला है वो है नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और प्रणब मुखर्जी। और गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था? गाइस इनको सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ चौवन के अंदर। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है, जो भारत के पहले थे जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का निधन कब हुआ था? इनकी मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु हुई थी 17 अप्रैल उन्नीस सौ पिचहत्तर को। ऑप्शन सी अपना राइट आंसर है। 17 अप्रैल उन्नीस सौ पिचहत्तर को चेन्नई में सत्तासी, सत्तासी ईयर्स की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है गाइस, अब हम बात करेंगे विश्व शिक्षक दिवस के बारे में। अब तक हमने बात की National teachers day के बारे में, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के बारे में। अब हम बात करेंगे world teachers day के बारे में। गाइस विश्व शिक्षक दिवस हर साल कब मनाया जाता है? ये हर साल मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है। 5 अक्टूबर को मनाया गया, मनाया जाता है विश्व शिक्षक दिवस। गाइस विशेष रूप से मनाया जाता है जो शिक्षक होते हैं उनके योगदान को दिवस के रूप में मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। ओके गाइस नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है विश्व शिक्षक दिवस पहली बार कब मनाया गया था? गाइस ये मनाया गया था 1994 के अंदर। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर है। उन्नीस सौ चौरानवे में सबसे पहले विश्व शिक्षक दिवस के रूप में मनाया गया था। गाइस उन्नीस सौ चौरानवे से मनाया जा रहा है अभी तक, और इसे संयुक्त राष्ट्र द्वारा साल उन्नीस सौ छियासठ में यूनेस्को और अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की हुई उस संयुक्त बैठक को याद करने के लिए मनाया जाता है। गाइस बात करते हैं यूनेस्को के बारे में, जिसका हेडक्वार्टर पेरिस के अंदर है, फ्रांस के अंदर है। स्थापना हुई थी 4 नवंबर 1945 को और भारत इसका सदस्य बना था यूनेस्को का, वो बना था उन्नीस सौ छियालीस के अंदर। गाइस जो प्रमुख है यूनेस्को के, उनका नाम है आंद्रे अजोले। वही गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा लिखित प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या है? गाइस इनके द्वारा जो पुस्तक लिखी गई वो है the philosophy of Rabindranath Tagore. Option D अपना राइट आंसर है, जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा लिखित प्रसिद्ध पुस्तक है। गाइस बात करेंगे इंडिया डिवाइडेड के बारे में। ये पुस्तक है, ये राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखी गई है। बात करेंगे the discovery of India book है, ये किसके द्वारा लिखी गई? ये लिखी गई है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। बात करेंगे पाथवे टू गॉड, ये जो पुस्तक है ये लिखी गई है महात्मा गांधी जी के द्वारा। वही गाइस, तो गाइस आप ये जो बुक है ये India divided, the discovery of India, pathway to God, the philosophy of Rabindranath Tagore, ये चारों बुक को आप ध्यान में रखिए, एग्जाम के अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं इनसे। ओके गाइस नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस, इंटरनेशनल चैरिटी डे हर साल कब मनाया जाता है? गाइस ये मनाया जाता है 5 सितंबर को, आज ही के दिन। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर है। हम हर साल 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस के रूप में मनाते हैं। <coughs> नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस किसकी डेथ एनिवर्सरी के रूप में मनाया जाता है? गाइस ये मनाया जाता है मदर टेरेसा। ऑप्शन सी अपना राइट आंसर है। मदर टेरेसा की डेथ एनिवर्सरी के रूप में मनाया जाता है। गाइस यूनाइटेड नेशन ने इस दिवस को मनाने की शुरुआत की थी सबसे पहले। बात करते हैं मदर टेरेसा के बारे में, जिनका जन्म हुआ था 26 अगस्त 1910 को स्कोप्जे, उत्तरी मैसिडोनिया के अंदर। और इनकी जो मृत्यु हुई थी, इनकी जो डेथ हुई थी, वो हुई थी 5 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को कोलकाता के अंदर। और 5 सितंबर को ही हम अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस के रूप में मनाते हैं। गाइस जो मदर टेरेसा है, उन्होंने गरीब, बीमार, अनाथ और जरूरतमंद मंद जो लोग हैं उनकी बहुत मदद की थी और उन्होंने शांति के क्षेत्र में भी बहुत प्रयास किए थे। वही गाइस, और उन्होंने अपना जीवन है, मदर टेरेसा ने अपना पूरा जीवन समाज की सेवा के लिए लगा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है नोबेल पुरस्कार जीतने वाली भारत की प्रथम महिला कौन थी? वो थी मदर टेरेसा। ऑप्शन बी अपना सही आंसर है, जो नोबेल पुरस्कार जीतने वाली भारत की प्रथम महिला बनी थी। गाइस नोबेल पुरस्कार है, इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ पचानवे के अंदर और जगह थी ओस्लो। और इसके जो निर्माता थे वो थे अल्फ्रेड नोबेल। इनकी इच्छा थी कि जो देश के अंदर, जो देश विदेश के अंदर, पूरे संसार के अंदर जो शांति के क्षेत्र में जो काम करेगा उसको नोबेल पुरस्कार दिया जाएगा। नोबेल पुरस्कार रसायन विज्ञान, भौतिकी, शरीर क्रिया विज्ञान या चिकित्सा, साहित्य, इनके अंदर दिया जाता है। ओके गाइस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मदर टेरेसा को किस वर्ष भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? गाइस जो मदर टेरेसा है, इनको जो भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले मिला था वो मिला था 1980 के अंदर। ऑप्शन सी अपना राइट आंसर है। 1980 के अंदर इनको भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। गाइस उन्नीस सौ बासठ में उनको समाज सेवा और जन कल्याण के लिए पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ बासठ के अंदर। और 1979 के अंदर इनको नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, क्योंकि इन्होंने शांति के क्षेत्र में बहुत काम किए थे और एक समाज सेवी थे। और गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मदर टेरेसा ने मिशनरीज ऑफ चैरिटी संस्थान की स्थापना किस वर्ष की थी? गाइज इस संस्थान की स्थापना की गई थी उनके द्वारा 1950 में। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर है। 5 सितंबर 1950 में कलकत्ता में मिशनरी चैरिटी की स्थापना की गई। गाइज ये एक रोमन कैथोलिक कैथोलिक स्वयंसेवी धार्मिक संगठन है जो गरीब असहाय जरूरतमंदों की निःशुल्क मदद करता है। और गाइस और जो मदर टेरेसा है जिन्होंने अपना पूरा जीवन ही समाज की सेवा के अंदर लगा दिया था। और गाइस तो गाइस ये था आज का अपना पूरा डिस्कशन राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में, शिक्षक दिवस के ऊपर और विश्व शिक्षक दिवस के ऊपर कंप्लीट डिस्कशन। आई होप कि आपको सेशन भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। क्योंकि गाइस आपके नॉलेज के लिए और आपके एग्जाम के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.